बॉलीवुड एंड साउथ इंडस्ट्री से कुछ हैरान कर देने वाली खबर आ रही है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। सबसे बड़ी खबर आ रही है प्रभास की मोस्ट अवेटेड मूवी kalki को लेके। पिछले कई दिनों से खबर आ रही थी फिल्म की पोस्ट प्रोडक्शन का काम कंप्लीट ना होने की वजह से फिल्म पोस्टपोन हो जाएगी, लेकिन हाल ही में ही मेकर्स ने ये कंफर्म कर दिया है कि kalki 2898 AD मई 9 को ही हमें देखने को मिलेगी। वैसे ये बड़ी खबर नहीं है, बड़ी खबर ये है कि मेकर्स ने अभी हाल ही में एक बड़ी अनाउंसमेंट की है कि kalki एक नहीं, दो नहीं, नौ पार्ट में रिलीज होगी। हाँ दोस्तों, पहले तो मुझे इस बात पे बिल्कुल भी बिलीव नहीं हो रहा था, फिर जब पता चला कि ये बात मेकर्स ने खुद कही है तो यकीन करना पड़ा। आज तक इंडिया में शायद ही नौ पार्ट में कभी फिल्म बनी हो। खैर जो भी हो, ये हम फैंस के लिए तो अच्छी बात है। अगली खबर आ रही है कमल हसन सर की मोस्ट अवेटेड मूवी इंडियन टू की, जिसके बारे में सुनने को मिल रहा है कि ये फिल्म मई के महीने रिलीज किया जाएगा। इस फिल्म की टीजर लगभग तीन महीने पहले आई थी, मगर अभी तक इसकी ऑफिशियली रिलीज डेट कंफर्म नहीं किया गया है। सिर्फ अंदाजा लगाया जा रहा है कि फिल्म मई महीने को रिलीज कर सकते हैं, पर उसी महीने ही kalki 2898 AD भी आने वाली है, जिसमें विलन के रोल में कमल हसन सर दिखने वाले हैं। क्या एक ही महीने उनकी दोनों मूवी आएगी? पर इसकी कोई गारंटी भी नहीं है, क्योंकि ऑफिशियली ये बात कंफर्म नहीं किया गया है। क्या आप इंडिया टू के इंतजार कर रहे हैं? comment में जरूर बताना। मम्मूटी सर की अपकमिंग मूवी टर्बो का सेकेंड लुक पोस्टर रिलीज कर दिया गया है, जिसे बेशक ने डायरेक्ट किया है, जिन्होंने मम्मूटी सर की ब्लॉकबस्टर मूवी मधुरा राजा डायरेक्ट किए थे। ये एक एक्शन कॉमेडी फिल्म होगी, जिसमें मम्मूटी सर के साथ राजवीर शेट्टी, सुनील, कबीर दुहन सिंह लीड रोल में दिखेंगे। पर अभी तक इस फिल्म की रिलीज डेट कंफर्म नहीं किया गया है, मगर सुनने को मिल रहा है कि आने वाले दो तीन महीनों के अंदर ही रिलीज हो जाएगी। Jailer 2 को लेके एक बहुत अच्छी खबर आ रही है। डायरेक्टर नेल्सन दिलीप कुमार ने Jailer 2 की स्टोरी पर काम चालू कर दिए हैं। हाँ दोस्तों, स्क्रिप्ट लिखना स्टार्ट हो चुका है और कहा जा रहा है कि अगले वर्ष इस फिल्म को ऑफिशियली अनाउंस कर दिया जाएगा। वैसे क्या आप रजनीकांत सर की ब्लॉकबस्टर मूवी Jailer देख चुके हो या अभी तक नहीं देखा है? comment में जरूर बताना। बॉलीवुड की तरफ से Housefull 5 को लेके एक शॉकिंग खबर आ रही है। सुनने को मिल रहा है कि फिल्म में हमें अभिषेक बच्चन की जगह फरदीन खान नजर आएंगे। हाँ दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक अभिषेक बच्चन ने Housefull 5 में काम करने से मना कर दिया है, पर क्यों ये पता नहीं। Housefull 5 के मेकर्स इस फिल्म में भी ओल्ड कास्ट को ही लेना चाहते थे, जिनमें से एक थे अभिषेक बच्चन, जो हमें Housefull 3 में देखने को मिले थे, पर अब वो इस फिल्म का हिस्सा नहीं होने वाले। अब इस फिल्म में अक्षय कुमार, रितेश देशमुख, बॉबी देओल एंड फरदीन खान दिखने वाले हैं। आलिया भट्ट की अपकमिंग मूवी Jigra को लेके एक खबर आ रही है। रिपोर्ट के मुताबिक फिल्म की शूटिंग कंप्लीट हो गई है। ये एक एक्शन ड्रामा मूवी होने वाली है, जिसे बसंत बाला डायरेक्ट कर रहे हैं और इसे प्रोड्यूस कर रहे हैं करण जौहर। इस फिल्म की लगभग चार महीने पहले एक अनाउंसमेंट टीजर आई थी, जिसे देख के पता चला था कि इस फिल्म की कहानी एक भाई बहन के इर्द गिर्द घूमती नजर आएगी।
जिसमें हमें देखने को मिलेगा कि किस तरह एक बहन अपने भाई को बचाती है। वैसे ये फ़िल्म 27 सितंबर को रिलीज़ होगी। बॉलीवुड की तरफ़ से एक और मस्त खबर आ रही है, जिसे सुन के आप खुशी के मारे पगला जाओगे। कंगना रनावत की ब्लॉकबस्टर मूवी क्वीन की सीक्वल आने वाली है। हाँ दोस्तों, क्वीन मूवी के डायरेक्टर विकास बहल ने कहा है कि Queen 2 की कहानी कंफर्म हो गई है, जिसमें कंगना रनावत फिर से लीड रोल में नज़र आएँगी। उससे अभी विकास बहल अजय देवगन की अपकमिंग मूवी शैतान को डायरेक्ट कर रहे हैं, जिसके बाद शायद Queen 2 को डायरेक्ट करेंगे। अगर आप मेरी तरह एनिमे के दीवाने हैं तो आप मोस्ट पॉपुलर सीरीज़ naruto को तो देखे ही होंगे। इस एनिमे की एक लाइव एक्शन मूवी आने जा रही है, जिसे most popular director Destin direct करेंगे। ये वही डायरेक्टर हैं जिन्होंने सेंगचिन फ़िल्म को डायरेक्ट किए थे, इसलिए मैं इस फ़िल्म के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ। देखते हैं naruto के कैरेक्टर के लिए किस एक्टर को कास्ट करते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।
बाय बाय, टाटा, खत्म।